स्वागत है आपका India की बात में। मेरे साथ हैं आदिति और मुकुल, और तीन मुद्दे जिनकी हम चर्चा करने जा रहे हैं। Bulldozer पर सुप्रीम कोर्ट की लगाम, ED की बेहिसाब ताकत पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी, मगर क्या बाज आएगी BJP? क्या Haryana और Maharashtra में भारतीय जनता पार्टी को दिख रही हार इसलिए है बौखलाहट? और तीसरा मुद्दा, सो कॉल्ड गौ रक्षकों का आतंक, मगर प्रधानमंत्री Narendra Modi मुंह कब खोलेंगे? मगर शुरुआत दोस्तों हम करना चाहेंगे Bulldozer और ED की बेहिसाब ताकत पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी से। जी हां, Bulldozer पर सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि महज आरोपी होने से आप किसी के घर को नहीं गिरा सकते, और कहीं ना कहीं यह सख्त हिदायत है भारतीय जनता पार्टी की तमाम सरकारों के लिए जो Bulldozer का इस्तेमाल करते हैं अपनी राजनीति के लिए। और साथ ही ED पर भी सुप्रीम कोर्ट का एक अहम फैसला जिसमें कहा गया है कि ED की कस्टडी, ED के कब्जे में अगर कोई व्यक्ति है, कोई गवाह है, तो उस गवाह के बयान के आधार पर किसी को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। यानी कि कविता और अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी पर एक बहुत बड़ा सवाल। यानी कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की जो एजेंसीज अक्सर राजनीति करती थी और प्रहार करती थी, वो सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद कुंद हो गई हैं। क्या इस मुद्दे पर पंच बताएंगे मुकुल?
जी अभिसार, BJP राज में Bulldozer और ED, सीबीआई ये सब जो है राजनीतिक हथियार बन चुके हैं। Bulldozer तो खूनी टैंक में बदल चुका है। अब सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणियों से इस पे कुछ लगाम लगे अच्छा है, लेकिन मुझे उम्मीद कम है।
आदिति, इस मुद्दे पर क्या है आपका पंच?
अभिसार, मेरा पंच ये है कि देर आए दुरुस्त आए, लेकिन मेरे हिसाब से काफी देर हो चुकी है। ना ही लाखों घर उजड़ चुके हैं, लेकिन न्याय प्रक्रिया पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान, एक गहरी चोट लग चुकी है, जो जिसका खामियाजा काफी देर तक हमें भुगतना पड़ेगा।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भारतीय जनता पार्टी सुधरने का नाम नहीं ले रही। सुप्रीम कोर्ट सख्त टिप्पणी Bulldozer पर कर चुकी थी, आने वाले दिनों में फैसला भी सुनाएगी। मगर आपको याद होगा मुख्यमंत्री आदित्यनाथ का बयान कि Bulldozer का इस्तेमाल एक कला है, वो क्षमता हर किसी में नहीं है, मानो कोई बहुत बड़ी उपलब्धि है। मगर अगर इन दो कानूनों पर सुप्रीम कोर्ट सख्त होती है तो यह भारतीय राजनीति में मील का पत्थर साबित हो सकती है। तो एक तरह से कहा जा सकता है मुकुल की एक ही झटके में ED की बेहिसाब ताकत, Bulldozer जिसको लेकर एक अजीबोगरीब किस्म का ब्रवाडो भारतीय जनता पार्टी अपनी राजनीति के जरिए करती थी, हमें क्या उम्मीद करनी चाहिए या ज़रूरत से ज़्यादा हम लोग आशावादी हो रहे हैं?
उम्मीद में तो मुझे थोड़ी सी उम्मीद कम है। उसकी वजह मैं बताऊँ आपको, जैसे हमें लग रहा था कि 240 आने पर और सहयोगियों की कोई लगाम होगी, विपक्ष की लगाम होगी, लेकिन BJP अपने उन्हीं एजेंडों पर लगातार चल रही है।
नहीं, मगर कम से कम यू टर्न तो कई मुद्दों पर ले रहे हैं वो लोग।
नहीं, यू टर्न ले रही है, लेकिन उसके जो बड़े, जो देश को नुकसान पहुंचाने वाली चीजें हैं, हिंदू मुस्लिम जैसी चीजें, वो बुलडोजर में भी इस्तेमाल कर रही है और राजनीतिक विरोधी के लिए ईडी और सीबीआई का इस्तेमाल कर रही है।
हम्म
बुलडोजर, जैसे मैं आपको बताऊँ कि बुलडोजर के लिए एक आड़ रखते हैं नियम कायदों की।
हम्म
दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने भी अवैध निर्माण और आरोपियों या दोषी भी है तो उस पर, लेकिन ये हमेशा आप देखेंगे अगर इनके वो, तो ये केवल हमें दिखाते हैं कि हमने आरोपी का घर ढहा दिया, लेकिन वहां वो पेच रखते हैं, वही नियम कायदे, अतिक्रमण, अवैध निर्माण, नक्शा, ये वो उसी कानून के तहत करते हैं जिस पर शायद, क्योंकि आरोपी और दोषी कह के वो बस रोक सकते हैं, लेकिन अगर वो ये कहेंगे कि इनका अतिक्रमण है, आपका छज्जा गिरा दिया, ये चीजें रुकनी नहीं है।
हम्म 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 हम्म
और योगी का बयान ये बता रहा है कि उन्होंने इसे अपनी जो यूएसपी बना लिया है, जो बुलडोजर बाबा कहे जाते हैं, वो इसे आगे बढ़ाएंगे और सुप्रीम कोर्ट की वजह से वो नहीं रुकने वाले, मेरा मानना यह है।
हम्म। अदिति देखिए, यहाँ पर साफ़ तौर पर जो दोहरे मापदंड दिखाई देते हैं कि चलिए आप बुलडोजर चला रहे हैं और एक लोक लुभावन तरीका है, जनता के कॉन्सेप्शन में, जनता की सोच में कुछ लोग खलनायक हैं, इन्हें सजा मिलनी चाहिए, जल्द सजा मिलनी चाहिए, और वो जनता की उस हवस को संबोधित करता है। मगर मैं कुछ और कहता हूं, कुलदीप सिंह सेंगर पे आपने बुलडोजर चलाया, वो जो तीन भाजपा के आईटी सेल के कार्यकर्ता थे जिन्होंने आईआईटी बीएचयू की छात्रा के साथ दुष्कर्म किया था, आरोपी हैं वहां पे, उन पर बुलडोजर चलाया। बृजभूषण शरण सिंह पर बुलडोजर चलाया। वो जो बलात्कारी राम रहीम है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उसके कई ठिकाने हैं, वहां पर बुलडोजर तो नहीं चलाया तुमने।
बिल्कुल।
तो ये दोहरे मापदंड भी तो है ना, जनता इस चीज को क्यों नहीं देख रही है?
बिल्कुल दोहरे मापदंड। जनता इस चीज को नहीं देख रही है और ज्यादातर हमने ये भी देखा है कि मुस्लिम्स को टारगेट किया गया है जहां तक बुलडोजर का सवाल है, और मध्य प्रदेश में कुछ ट्राइबल्स वगैरह को भी टारगेट किया है। अभी सर मेरा इसमें ये मानना है कि गाइडलाइंस के ऊपर बहुत कुछ निर्भर करता है, जो सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस पे छोड़ दिया है।
हम्म
जब तक आप राज्य सरकार में और अफसरों को सजा देने का मतलब सख्ती का वो नहीं करेंगे, महज गाइडलाइंस से मुझे नहीं लगता, बहुत कुछ उस पर निर्भर करता है।
हम्म
वो फिर वही आड़ ले लेंगे। और मैं ये बताऊं कि सेलेक्टिव जो है
वही
हम्म
इनका, तो आप कह रहे हैं जनता को नहीं दिख रहा, जनता को दिख रहा है, क्योंकि वो सेलेक्टिव है, वो मुसलमानों पर चल रहा है, वो वंचित दलितों पर चल रहा है, तो उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म
जनता, जनता भी बटी हुई है, जनता BJP की जनता, BJP के अपोज में जनता, तो जनता, उसी जनता को जो उनकी अपने कोर वोटर है और हिंदुत्व जिन्हें वो पिला रहे हैं नशा उसका और जहर, वो उन्हें उससे खुशी होती है।
हम्म।
वो दर्द तभी होता है जब वो किसी गलती से, जैसे हिंद उसके चल जाता है।
नहीं, मगर जनता को यह समझना पड़ेगा मुकुल कि देखिए देश संविधान से चलता है। यह अपने आप में बहुत बड़ी त्रासदी है कि अगर कोई मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से बहुत बड़ी उपलब्धि के तौर पर बता, बताते हैं। गोदी मीडिया अगर बुलडोजर पर खड़े होकर रिपोर्टिंग करती है तो ये कोई बहुत बड़ी उपलब्धि नहीं है because it's against the constitution.
पर उन्हें यही लग रहा है,
आप कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियाँ बार बार कैसे उड़ा सकते हैं भाई?
उन्हें यही लग रहा है कि ये जो है हमारा ही काम हो रहा है और वो उनसे संतुष्टि मिलती है। जो दुराग्रह हैं जो मुसलमानों के प्रति है, खासतौर से बुलडोजर जो चला है, आपने देखा होगा ना कई जगह बुलडोजर रोक दिया गया। जब लखनऊ में लगा कि शायद बुलडोजर पर कुछ ब्रेक लगेगा, लेकिन हिंदू मोहल्ले में अगर चलने वाला है तो योगी जी भी रोक देंगे, लेकिन मुस्लिम मोहल्ले में होगा तो वो उसे नहीं रोकेंगे।
हम्म बिल्कुल।
नहीं, लेकिन अभिसार ने भी जैसा पॉइंट आउट किया कि सुप्रीम कोर्ट के बयान के बाद ही कल आदित्यनाथ ने बोला है।
हम्म बिल्कुल।
बिल्कुल।
नहीं, ये ये एक किस्म की ढिठाई है मैं कहूँगा। ये ढिठाई है कि भाई आ, मुझे कोई परवाह नहीं है और आप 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 एक संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं, आप एक कॉन्स्टिट्यूशनल पद पर हैं, आपको बुलडोजर की बात ही नहीं करनी चाहिए, मगर आप कर रहे हैं उसको सुप्रीम कोर्ट की तल्ख टिप्पणी के बाद।
ढिठाई है, बिल्कुल। हाँ। करनी चाहिए, बिल्कुल।
नहीं तो अखिलेश ने सही जवाब दिया कि अगर बुलडोजर इतना ही कामयाब है तो आप योगी जी आप अपने अलग पार्टी बनाइए और बुलडोजर निशान रख लीजिए और फिर लड़िए, फिर देखिए कि बुलडोजर।
हाँ। बड़ा मुझे आपको क्या लगता है, क्या अखिलेश को बुलडोजर वाली बहस में पढ़ना चाहिए? क्योंकि देखिए ये फिर आप उनके खेमे, उनके पाले में आकर जो है उस बहस में हिस्सा ले रहे हैं। मैं क्यों बोल रहा हूँ, कल जैसी अखिलेश ने प्रतिक्रिया दी, बहुत ही सामान्य प्रक्रिया, मैं क्या देखता हूँ तमाम गोदी मीडिया न्यूज चैनल्स में, क्या अखिलेश हिंदुओं के मोहल्ले पर बुलडोजर चलाएँगे? अखिलेश को मुंहतोड़ जवाब Yogi Adityanath का। मुझे लगता है कि जो लोकसभा चुनावों में इनकी रणनीति थी कि मुद्दों पर बने रहें, बुलडोजर में जैसे आप घुसते हैं फिर ये सब होने लगता है।
पर वो जी करना ज़रूरी है।
नहीं, मुझे मेरे हिसाब से अखिलेश को काउंटर करना ज़रूरी था,
और
हम्म
गर्म चाहिए था।
मुझे लगता है केवल बयान से नहीं, ज़मीन पर उतरकर भी उन्हें इस बारे में करना चाहिए। जैसे यहाँ वृंदा करात उतरी थी बुलडोजर के साथ, ऐसे ही अखिलेश को भी शायद एक्शन लेने होंगे, क्योंकि बुलडोजर वाकई में बहुत हिंसक हो गया है और एक राजनीति के तहत इसे चलाया जा रहा है।
अच्छा, इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट का जो एक और फैसला आता है वो मील का पत्थर है कि अब ईडी अपने कब्जे में किसी व्यक्ति की गवाही लेगी और उस गवाही के आधार पर किसी को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। और मैं आपको ये बतलाना चाहूँगा, मागुंटा रेड्डी, जी हां, उनके बेटे की गवाही के आधार पर के कविता को गिरफ्तार किया गया, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया। बड़ा सवाल ये कि क्या आपको लगता है कि इसके बाद ईडी के जरिए जिस तरह की प्रतिशोधात्मक कार्रवाई मोदी सरकार या भाजपा सरकार करती रही, उस पर लगाम लगेगा या अमानतुल्लाह को जिस तरह से गिरफ्तार किया गया ये नहीं सुधरने वाले हैं?
जी, वही मैं कह रहा हूँ लगाम लगनी चाहिए और जनता जो देख रही है, पर मैं कह रहा हूँ मीडिया जिस तरह परसेप्शन बनाता है वो जनता का भी परसेप्शन बनने लगता है धीमे धीमे। ईडी लगातार, जैसे अमानतुल्लाह की आपने बात की, वो उस लगातार उस तरह से अभी आप पर टिप्पणी हो रही है, इससे पहले भी टिप्पणी हुई है, चाहे मनीष सिसोदिया का मामला था कि कविता का मामला था, और शायद अरविंद केजरीवाल को भी कोई राहत मिले।
हम्म।
लेकिन ED और सीबीआई जिस तरह उनके आका जो जिस तरह इस्तेमाल करना चाहते हैं वो उसी तरह इस्तेमाल हो रही है। इनकी साख पर बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लग चुका है और ये लगातार, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को भी तोता कहा था, अब इनके लिए भी कह रहे हैं कि आप पिक एंड चूज, यानी आप जो मर्जी है उसे चुन रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आपने एक चार लोगों को आरोपी बनाया, उनमें से दो को गवाह बना दिया, ये तो नहीं चलेगा, वो भी उतना ही दोषी है।
बिल्कुल।
तो ये ये सारी चीजें हैं जिस पर मुझे लगता है, पर ED अगर वाकई में स्वायत्त संस्थाएं हैं ये, तो इस पर संज्ञान लेना चाहिए और इस पर रोक लगनी चाहिए।
अदिति, एक और चीज है, देखिए हमने देखा है एक अरसे तक जिस तरह से मनीष सिसोदिया जेल में थे, अरविंद केजरीवाल अब भी हैं, कविता जेल में थी, आ, अन्य कई नेताओं को, क्योंकि होता क्या है, आप वो सेक्शन 45 या 50 उसका इस्तेमाल करके उन्हें जेल में डाल देते हैं और फिर क्या होता है, एक मीडिया प्रोपेगेंडा शुरू होता है। यानी प्रक्रिया ही सजा है। सुप्रीम कोर्ट को आप कुछ ऐसे सुओ मोटो एक्शन लेने पड़ेंगे कि इसका इस्तेमाल आगे ना किया जा सके।
बिल्कुल बिल्कुल, वही मैं, आपने बिल्कुल सही बात की कि लगाम कुछ हद तक लगेगी, शायद कुछ दिनों के लिए लगेगी, लेकिन राजनीतिक तरह से बदला लेने का ये कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेंगे, जैसा आपने अमानतुल्लाह खान के केस में देखा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखें आगे जाते जाके क्या करते हैं, कुछ ना कोई
मतलब ये हमारे
और यही नहीं, अनिल देशमुख पर भी सीबीआई का शिकंजा कसा जा रहा है और वो भी बहुत अजीबोगरीब आरोप कि आप BJP को फंसाने की कोशिश कर रहे हैं।
रास्ता निकाले।
नहीं तो ये एक मैं बता रहा हूं दुर्भाग्य कि लोकतंत्र को बचाने की पूरी जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट या न्यायिक प्रक्रिया पर आ गई है, या विपक्ष कुछ कहे, सरकारों के तौर पर, सरकार के तौर पर इस बारे में, लोकतंत्र के बारे में कोई ख्याल ही नहीं किया जा रहा, तो वो बदला लेने की कार्रवाई करते रहेंगे।
हम्म। हम्म।
यानी हर चीज के लिए आप सुप्रीम कोर्ट जाओ, वहां फिर सुनवाई हो। अब बुलडोजर पर कितने दिन बाद बोला है सुप्रीम कोर्ट, उसके अभी चाहे वो कोलकाता मामले पर अब उसे लगा है, लेकिन ऐसी चीजें हो रही हैं, कितना सुमोटो लेगा नहीं लेगा, किस तरह की चीजें हैं, वो सारा वो है।
हम्म।
लेकिन सारी चीजें अगर हम राजनीतिक सवाल भी अपने और बुनियादी सवालों को लेकर भी सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ रहा है हमें, तो ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है।
और अदिति, एक और चीज है यहां पर, लेवल प्लेइंग फील्ड गायब हो जाती है ना जब आप ED के सहारे धमकाते रहते हैं, डराते रहते हैं, लोगों को जेल में रखते हैं, पॉलिटिकल प्लानिंग खत्म हो जाती है।
बिल्कुल,
अरविंद केजरीवाल सबसे बड़ा ब्रांड है आम आदमी पार्टी की, आपने उस व्यक्ति को जेल में डाला हुआ है, तो जाहिर सी बात है लेवल प्लेइंग फील्ड खत्म हो जाती है ED के बेजा इस्तेमाल से।
तो मंशा ही वही है, लेवल प्ले, प्लेइंग फील्ड खत्म हो जाए।
हम्म। हम्म।
ED का इस्तेमाल ही इसीलिए हो रहा है, नहीं तो इतने ऑपोजिशन लीडर्स को आप चुनाव से पहले अंदर डाल रहे हैं,
यही वजह थी कि अरविंद केजरीवाल को इंटरिम बेल मिली।
हम्म।
मंशा ही वही है, लेकिन उसका तो राजनीतिक मुकाबला होगा।
हम्म। अच्छा, मैं एक और चीज यहां पर आ, मुकुल बताना चाहता हूं कि देखिए, मुद्दा सिर्फ डराने का नहीं है। मसलन मैंने मागुंटा रेड्डी का जिक्र किया। आ, मागुंटा रेड्डी आंध्र प्रदेश की पृष्ठभूमि के आते हैं, उनके बेटे राघव रेड्डी पर दबिश डाली जाती है और जब राघव रेड्डी अपना बयान बदलते हैं तब जाकर उनकी रिहाई होती है। अपने बयान में जब अरविंद केजरीवाल उन सबको फंसाते हैं तब उनकी रिहाई होती है। और बात वहीं तक सीमित नहीं है, जो मागुंटा रेड्डी वाईएसआर के साथ थे वो रहस्यमय तरीके से तेलुगु देशम पार्टी में शामिल हो जाते हैं।
जी।
तो देखिए, ईडी का खेल सिर्फ परेशान करना नहीं है, राजनीति को प्रेरित करना है।
हम्म। प्रेरित करना है।
कम से कम इस मामले में दिखाई देता है कि आंध्र प्रदेश से लेकर दिल्ली से लेकर तेलंगाना त्रिकोण है और खेला जा रही है।
तो ईडी सी जी। ईडी, सीबीआई, पैसा, ये सब मिलकर ही तो सरकारें जो ऑपरेशन लोटस कहा जाता है वो सब इसी का तो परिणाम है। जो सरकारें गिराई जा रही, बदली जा रही, लोगों को तोड़ा जा रहा, ये सब चल रहा है।
हम्म।
लेकिन वही कि जनता देखे, बिल्कुल बनी।
पूरी एकनाथ शिंदे सरकार बनी इस वजह से ईडी के चक्कर ये राजनीतिक खेल की वजह से।
<laughs> बिल्कुल हम नहीं भूल सकते किस तरह से एकनाथ शिंदे के कई विधायकों ने कहा था कि अब जबकि हम एकनाथ शिंदे के साथ हैं, हमें रातों की नींद सलीके से आ रही है।
रात को
तो अपने आप में कितनी बड़ी त्रासदी है।
वही।
अब हम रुख करना चाहेंगे अपने दूसरे अहम मुद्दे का, और दूसरा अहम मुद्दा क्या है? Haryana और Maharashtra. क्या हो रहा है Haryana और Maharashtra में? Haryana के अंदर भारतीय जनता पार्टी सीटों का बंटवारा नहीं कर पा रही, कई जगहों पर नामों की घोषणा नहीं कर पा रही है। Maharashtra में जूतम पैजार जारी है गठबंधन में। छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति टूटती है, प्रधानमंत्री माफी मांगते हैं, भाजपा के नेता बौखलाए हुए सामने आते हैं। अब भाई सरकार आपकी है और आप ही के नेता जो हैं भिड़ रहे हैं पुलिस के साथ। और फिर अजीत पवार फैक्शन के बारे में एकनाथ शिंदे के नेता कहते हैं कि भैया इनके साथ जो हमें बैठना पड़ता है हमें उल्टी आती है। तो साफ तौर पर Haryana और Maharashtra दोनों जगह भाजपा की हालत पतली है, बौखलाहट दिख रही है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँगे अदिति।
Abhisar, मेरा इस मुद्दे पर पंच ये है कि भाजपा को Maharashtra और Haryana दोनों जगह ज़मीन खिसकती नज़र आ रही है। एक तो Maharashtra के चुनाव टलना ये दर्शाता है और दूसरा Haryana की लिस्ट में आधे से ज़्यादा बाहरी हैं, 25 प्रतिशत एमएलए ड्रॉप कर दिए गए हैं।
मुकुल, क्या है इस मुद्दे का पंच?
हाँ, मेरा भी ये मानना है कि Haryana और Maharashtra इन सब में जो भाजपा की बौखलाहट है, घबराहट है, वो इसी से साबित हो रही है कि एक बार फिर वही पुराना हिंदू मुस्लिम का खेल शुरू कर दिया गया है। इसी बात की निशानी है कि BJP घबराई हुई है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि चाहे Maharashtra हो चाहे Haryana, दोनों जगह से प्रधानमंत्री गायब हैं, वो जमीन पर दिखाई नहीं दे रहे हैं। वरना आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi प्रधानमंत्री का काम कम और भाजपा के मुख्य चुनावी कैंपेनर का काम ज्यादा करते हैं, मगर वो पूरी तरह से नदारद हैं। यानी कि अगर यहां हार होती है तो ठीकरा फोड़ा जा सके। आ, पूरी जो छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति गिरने के बाद जो राजनीति हुई है, प्रधानमंत्री को सामने आना पड़ा माफी मांगने के लिए। हमें याद है कि जब उज्जैन में सप्तऋषि की मूर्तियाँ बिखरी थीं, उस पर माफी नहीं मांगी थी, यहाँ पर माफी मांगनी पड़ रही है। मगर जनता देख रही है कि आपकी माफी में भी एक, जिसे कहते हैं ना, इनसिंसेरिटी है। आप उस माफी में भी राहुल गांधी को खींच रहे हैं, सावरकर का जिक्र कर रहे हैं। यानी कि हालात बदल जाते हैं जब हार दिखाई दे रही हो और जब आप बहुमत से बत्तीस सीटें पीछे हो।
तो माफ़ी मांगनी ही इसलिए पड़ी है क्योंकि Maharashtra में अभी नहीं तो बहुत जल्दी ही चुनाव होने वाले हैं। हम्म। ये सारा का सारा BJP अगर माफ़ी मांगती है, पीछे हटती है, वो सब कुछ चुनाव की वजह से होता है। हम्म। छत्रपति शिवाजी महाराज का जहाँ तक मामला है उसमें यह भी तय होना चाहिए ना कि आपकी ज़िम्मेदारी क्या थी।
हम्म
आ, जितनी जल्दी उसे बनवाया गया, आपने कहा कि उन्होंने बनाया, इन्होंने बनाया, वायुसेना ने बनाया, आपके लिए तुरंत उद्घाटन के लिए उसे बना दिया गया,
हम्म
तैयार किया गया।
उस पर पैसा प्रचार पर कितना खर्च किया गया, आपके उद्घाटन पर, ये सब और ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए। और सिर्फ़ शिवाजी, जैसे शिवाजी की बात है, जैसे UP में चुनाव आने वाला था, किसान आंदोलन पे बैकफुट हुए, लेकिन मणिपुर में चुनाव नहीं है तो उस पर माफ़ी नहीं मांगी जाएगी, उस पर कोई चिंता नहीं होगी।
हम्म हम्म।
जहाँ जहाँ चुनाव नहीं है वहाँ पर माफ़ी नहीं मांगी जाती है, चाहे जितना बड़ा कांड हो जाए।
नहीं, माफ़ी मांग भी रहे तो शर्तों पे मांग रहे हो ना, वहाँ पर भी आपको राहुल गांधी का सहारा है।
नहीं, आप टोन देखिए।
हाँ, तो वहाँ भी तपस्या में कमी थी, वो दरअसल उसे उन्हें मांगना तो पड़ रहा है, लेकिन वो उनके बीच में एक हिचक रहती है कि मैं कैसे माफी, मोदी
हाँ।
अरे भाई माफ
कैसे माफी,
हम्म।
माफ़ी का टोन ही नहीं है, आप
है ना। हाँ, तो
हाँ हाँ।
अगर सुने तो।
दरअसल वो दोहरा खेल वही है कि उन्हें ये एक उनके लिए बड़ी उसकी बात होती है कि मैं माफी मांगूँगा।
मुझे लगता है कि उन्होंने एक बॉक्स टिक कर दिया है,
हाँ,
हाँ।
क्योंकि ये उनके लिए एक बहुत ही चुनावी मजबूरी है अभी Maharashtra में, तो माफ़ी मांगते दिखते नज़र आने चाहिए,
मजबूरी।
हम्म।
लेकिन टोन देखिए आपका, वो माफ़ी का टोन लग रहा था।
अच्छा अदिति, इसके अलावा Maharashtra के हम्म हाँ।
और मध्य प्रदेश में चुनाव हुए, आपने जो मंदिर का बताया, वहाँ तो माफ़ी नहीं मांगी उन्होंने।
बिल्कुल, मध्य प्रदेश में इतनी बड़ी उज्जैन, भाई धार्मिक स्थल, आध्यात्म की नब्ज, तमाम चीज़ें वहाँ सप्तऋषि की मूर्ति बिखर जाती है। और भूल जाइए, प्रधानमंत्री की इतनी परियोजनाएँ, लंबी चौड़ी फहरिस्त है, कहीं प्रगति मैदान के अंडरपास में पानी भर जाता है, कहीं पूर्वांचल एक्सप्रेस बिखर जाता है, कहीं राजकोट, बिल्कुल।
उत्तराखंड का टनल
पर छत्रपति की जो छवि है Maharashtra में, वो एक देवता की तरह, भगवान की तरह, उन्हें लग रहा है कि इसका नुकसान हो सकता है और
हम्म हाँ
होगा हो
होगा
हाँ हाँ
होगा होगा बिल्कुल।
होगा। ये सारी चीजें जो मिलके आ रही हैं, सरकार की कार्यशैली और ये सब, उस पर नुकसान होगा। वो इसी वजह से डर से उन्होंने ये कहा, लेकिन उसमें भी वो अपना बचाव करने की कोशिश करते हैं।
हाँ। अच्छा, मुकुल ने यहाँ अदिति ज़िक्र किया कार्यशैली का। Maharashtra में तो बहुत अजीब सा चल रहा है यहाँ पर बिल्कुल। तानाजी जो कि मंत्री है, उन्होंने बयान दिया कि अगर अजीत पवार मेरे सामने बैठे हों तो मुझे उल्टी आती है। फिर संजय तटकरे जवाब देते हैं, भैया आप अपना इलाज करवाइए। मतलब खुल के जूतम पैजार Maharashtra के अंदर। और ये इसकी चर्चा आप कहीं किसी गोदी मीडिया प्राइम टाइम में नहीं देखते हैं।
गोदी में बिल्कुल, ये सब सोशल मीडिया में ही आ रहा है, लेकिन Maharashtra के अंदर इनकी हालत काफ़ी पतली मुझे नज़र आ रही है।
हम्म
और एक तो मोदी जी का वो, और जिस तरह के ये बयान आ रहे हैं, बहुत ही इंसल्टिंग बयान है, जो भी कहिए अजीत पवार के लिए, आपके आपके साथ सरकार में है वो, डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं वो।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा ये बताइए, मोदी नदारद हैं, कहीं पर नहीं दिखाई दे रहे हैं, आ, और जाते भी हैं तो गलत कारणों से खबर में आ जाते हैं। मसलन जो माफी भी मांगी उन्होंने शिवाजी, छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति के लिए, उस पर भी उनकी आलोचना हो गई। मोदी नदारद हैं और ऐसा लग रहा है कि नायाब सैनी पर ठीकरा फोड़ा जाएगा बाद में, और यहाँ पर तो जूतम पैजार चल ही रही है।
तो उनका भी इंटरनल वो सर्वे करा रहे होंगे कि मेरा जाना ठीक है नहीं है, कितनी सीटें आ पाएँगी। और ये जो आप जो जिस बात को इंगित कर रहे हैं, वाकई में इस बात की ही ये साइन है, इस बात की गवाही दे रहा है कि यहाँ हालत खस्ता है।
हम्म।
अगर यहाँ हालत मज़बूत दिखती तो मोदी जी के दौरे शुरू हो चुके होते।
हम्म।
शुरू हो चुके थे।
ये वजह यही है, हो सकता है वो आगे कुछ प्रोग्राम लें, लेकिन अभी फ़िलहाल वो देख रहे हैं, वेट एंड वॉच।
हम्म।
नहीं, आगे तो लेंगे ही। अभी ये टिकटों वगैरह में मुझे लगता है उन्होंने पूरा अमित शाह के ऊपर ही छोड़ दिया हुआ है।
हाँ
हम्म।
उसके बाद हो सकता है बैक रूम में कर रहे होंगे।
यही है। Haryana का चुनाव भी एक जो आगे बढ़ाया गया, पहले एक जी।
अच्छा, एक और चीज, नहीं मैं उसी की बात कर रहा हूं, Haryana की चर्चा करने यहाँ पे चाहूँगा। अदिति, बहुत ही अजीबोगरीब चीज है, राव इंद्रजीत सिंह, उन्होंने कम से कम 10 सीटों पे कहा है कि उनके और उनके समर्थकों को दी जाए। वो इस बात को लेकर भी नाराज हैं कि एक बार फिर उन्हें स्टेट मिनिस्टर का दर्जा दिया गया है और उस वजह से यहाँ पर मामला जो है रुका हुआ है। आपको लगता है कि अगर 240 सीटें ना होती तो ये सब करना पड़ता है इन्हें?
नहीं, बिल्कुल 240 सीटों का मुझे लगता है कि बहुत ही एक साइकोलॉजिकल असर है उनके ऊपर अभी, और इसी वजह से वो टोटली जिसे कह रहे हैं ब्लैकमेल हो रहे हैं।
हम्म, हाँ।
अ, सुनने में तो ये आया है कि एक नेता ने तो एक दिन में बोला कि नहीं दोगे टिकट तो मैं कांग्रेस के पास जा रहा हूँ, उन्हें टिकट दिलवा दिया गया।
हम्म। हम्म।
अच्छा, राव इंद्रजीत सिंह की बेटी को टिकट दिलवा दिया गया।
हम्म।
और ये जो कैंडिडेट हैं जो कांग्रेस से आए हुए हैं और जो कांग्रेस में जाने की धमकी दे रहे थे, इन्हें इंद्रजीत सिंह नहीं भी चाहते थे। तो ये दो तरह से एक अंदर ये फंसी हुई लग रही है
और
हम्म।
दोनों तरफ।
240 के अलावा जो Haryana में लोकसभा का रिज़ल्ट आया उसने भी इन्हें चेताया है और उसने विपक्ष को भी चेताया है, जो वो एक बार गठबंधन की बात हो रही है आप और कांग्रेस में, तो अगर ये सब चीजें होती हैं तो वो इसलिए डरे हुए हैं और यही वजह है कि वो बिल्कुल फूक फूक का कदम रखना है कि बिल यहाँ तो बचा लें वरना बड़ा मुश्किल होगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, एक और चीज, ये जो सरकारी चाटुकार सेफोलॉजिस्ट हैं जो एक बार एक स्टिंग ऑपरेशन में पकड़े गए थे, रफू पैबंद की बात कर रहे थे, उन्हें भी मैंने देखा एक न्यूज डिबेट में, वो भी खुलकर कह रहे हैं, और आज से नहीं, कि भाई Haryana और Maharashtra दोनों जगह भाजपा का हारना तय है। तो ये सरकारी सेफोलॉजिस्ट ये सब कहने को मजबूर है आज की तारीख में। मुकुल।
हाँ, उन्हें भी क्या अपनी क्रेडिबिलिटी थोड़ी बचानी है ना, अब क्या करें वो कि भाई कल को ये रिजल्ट आएगा।
हम्म, हम्म,
अभी 400 वाला सब देख चुके कि 400 पार सबने चला दिया और माफी मांगनी पड़ी टीवी पर खड़े होकर रोना रो, रोना रोना पड़ा।
हम्म।
तो ये सब चीजें तो अभी होंगी क्योंकि ये दिख रहा है वाकई में, तो यानी ये ठोस जमीन की बात है, ये हकीकत की बात है कि दोनों जगह ऐसा कोई परसेप्शन नहीं, दोनों जगह हालत खराब है।
चलिए अब हम रुख करेंगे अपने तीसरे मुद्दे का। तीसरा मुद्दा जो वाकई शॉकिंग है, शर्मनाक है, सो कॉल्ड गौ रक्षकों का आतंक। प्रधानमंत्री ने आज नहीं 2016 को इन्हें गुंडे करार दिया था। यह कहा था कि गौ रक्षा की आड़ में ये लोग गुंडई करते हैं, मगर हुआ क्या, इनका आतंक कहीं रुकने का नाम नहीं ले रहा। आखिरकार जब एक हिंदू लड़का, एक हिंदू लड़का जो 12वीं क्लास में, ये गौ गुंडे उसका पीछा करते हैं और फिर गोली मार देते हैं, तब जाकर अचानक कई लोग नींद से जागे। मगर क्या भारतीय जनता पार्टी सुधरेगी? क्या अपनी उस जहरीली राजनीति को त्यागेगी? यही सवाल सबके जहन में है। क्या इस मुद्दे का पंच बताएँगी आदिति?
मेरा पंच इसमें यह है कि 10 साल से ये किस्से चल रहे हैं जिसमें कितने ही मुसलमान ज़्यादातर मारे गए हैं गौरक्षा के। इस बार एक हिंदू लड़के की एक बहुत ही निर्मम तरह तरीके से हत्या हुई है। मैं, मुझे ये पूछना है भाजपा के वोटरों से कि अगर आप इसी तरह नफरती राजनीति को बढ़ावा देंगे तो ये आग आपको भी निगल के रखेगी।
मुकुल, क्या इस मुद्दे का पंच?
मेरा भी यही मानना है कि इन्हें gau rakshak, पहले तो इनसे नाम छीन लेना चाहिए, इन्हें गौ गुंडे या गौ आतंकी कहना ही उचित होगा। और जहां तक प्रधानमंत्री चुप है, मेरा मानना यह है कि जैसे उन्होंने प्रज्ञा ठाकुर को दिल से माफ नहीं किया था, मन से माफ नहीं किया था, इसी तरह वो इन गौ गुंडों को भी मन से माफ नहीं करेंगे।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि कहीं ना कहीं यह मुद्दा समाज के दोहरे मापदंड को दिखाता है। जब एक आर्यन मिश्रा को गोली मार दी जाती है इन गौ गुंडों द्वारा, तब जाकर एक सो कॉल्ड बिकाऊ कवि जो है अपना मुंह खोलता है। इनका मुंह वैसे नहीं खुलता है, यह अपने आप में एक आतंक है जिसकी चपेट में हम सब आ सकते हैं। आप और हम अपने परिवार के साथ कहीं घूमने जा रहे हैं और अचानक इस तरह के गौ गुंडों से सामना हो जाए, तब आप क्या करेंगे? इस तरह की गलत फहमी का शिकार कोई भी हो सकता है, मगर दोहरे मापदंड सामने उभर कर आए। सबसे शॉकिंग यहां पर अदिति, प्रधानमंत्री Narendra Modi अब भी चुप। यह तो आपका बयान था ना 2016 और उसके बाद जब गुजरात के अंदर दलितों की पिटाई हो रही थी, वहां की दबंग जातियों ने पिटाई की थी, तब आपने कहा था इन्हें मत मारो, पहले मुझे आकर मारो। प्रधानमंत्री ने कहा था ना, और कहा था ना कि ये लोग गौ रक्षा की आड़ में गुंडाई करते हैं।
जी जी।
क्या हुआ 2016 और आज 2024, आठ साल गुजर गए, क्या किया आपने? और अब भी आप चुप हैं।
सो अभिसार, ये तो आप सही कह रहे हैं, दोहरे मापदंड है और सिर्फ़ समाज के तो हैं ही, लेकिन प्रधानमंत्री के दोहरे मापदंड मतलब हाथी के दांत खाने के और और दिखाने के और, वरना वो क्यों नहीं बोले इस मुद्दे पर?
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब क्योंकि इसमें भी अब अभी तक नहीं बोले हैं वैसे, अब तक नहीं बोले हैं इस पे भी।
हम्म अब तक नहीं बोले।
लेकिन वही सवाल ये है कि ये जो भाजपा के वोटर्स जो हैं, जिन्होंने इनको सत्ता में लाए हैं, उनको सोचना चाहिए कि इस तरह की राजनीति को बढ़ावा देना जो है वो बहुत ही खतरनाक है हमारे जनतंत्र के।
भारतीय जनता पार्टी की राजनीति का यह अभिन्न अंग रहा है। इस तरह से आपने देखा कि Haryana के नू इला, जो मेवाती इलाका जो है, वहां पर इसको खास तौर से राजनीतिक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया। नायाब सैनी की जो का जो बयान था, जब ये गौ गुंडों ने दो लोगों पर हमला किया था, एक को मौत के घाट उतार दिया था, कि भाई गांव वालों को गुस्सा आ जाता है, जबकि गांव वाले रोक रहे थे उन्हें।
जी जी जी।
तो साफ तौर पर दिखाई देता है इनका पूरा खेला, इनकी पूरी सोच।
मैं इसमें दो तीन बातें कहूंगा। एक तो यही कि जो गलतफहमी वाली बात है, गलतफहमी नहीं है, गलत जो उनके पिता ने भी कहा आर्यन मिश्रा के, अगर वो मुसलमान भी होता, गौ तस्कर भी होता, अगर मैं मान लेता हूं, तब भी आपको ये अधिकार किसने दिया कि उसे रोककर आप गोली मार दें? पहली बात ये। दूसरी बात जो अदिति ने भी कहा कि ये आग सबको निकल जाएगी, वही वो मुझे राहत का शेर याद आता है कि लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहाँ पर सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। ये चीजें आगे बढ़ रही हैं, कई जगह ये देखा गया है। इन चीजों में इस तरह के लोग, बेगुनाह लोग मारे जाएँगे और इन्हें अधिकार किसने दिया है, सबसे बड़ा सवाल यह है। और जब नायब सैनी ऐसा बयान देते हैं तो इन्हें और बल मिलता है दरअसल।
हम्म।
नहीं तो ये तो जुबैर ने तस्वीरें डाली हैं कि ये तो पुलिस के पूरे टच में थे और इसलिए इनको अधिकार मिला
नहीं, सबसे
और अभी कहा जा रहा है
कैसे कि
बड़ी बात,
कि हमें गलत, हमें
गोली चला दें?
सबसे बड़ी बात,
मुखबिर से गलत सूचना मिली।
गोली चलाने का
अरे
नहीं नहीं,
अधिकार किसने दिया?
भाई मुखबिर जी
सबसे बड़ी बात, वो कौन मोनू मानेसर है,
मोनू माने सर।
हाँ।
उनकी तस्वीर गृह मंत्री अमित शाह के साथ है। मैं एक तो ये ये चीज समझ नहीं पाता हूँ, इन तमाम बड़े बड़े अपराधियों की तस्वीर प्रधानमंत्री से लेकर गृह मंत्री से लेकर नायब सैनी, अब वो जो तीन बलात्कारी हैं, मैं थोड़ा डाइग्रेस कर रहा हूँ, आईआईटी बीएचयू की छात्रा के जो तीन बलात्कार के आरोपी हैं, उनकी तस्वीर मुख्यमंत्री आदित्यनाथ, जेपी नड्डा, प्रधानमंत्री सबके साथ हैं।
जी। बीएचयू वाले।
अब कल्पना कीजिए साहब, और प्रज्वल रेवन्ना के लिए तो प्रधानमंत्री ने वोट मांगे हैं।
जी।
मैं जिक्र इसलिए कर रहा हूँ इन चीजों का कि कल्पना कीजिए ऐसे ही आपराधिक तत्वों की तस्वीर राहुल गांधी, अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव के साथ होती तो कितना बवाल करता गोदी मीडिया। यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कहाँ से आशीर्वाद मिल रहा है अदिति, फिर भी
तो जी
बिल्कुल बिल्कुल। सत्ताधारी जो पार्टी है उसकी सुरक्षा की छतरी इनके सर पर है, वरना किसकी हिम्मत है कि आप देख के गोली चला देंगे?
हम्म।
किसकी हिम्मत है? कोई कर सकता है इस तरह से?
नहीं वही जो आप कह रहे हैं कि कोलकाता, कोलकाता पर देखिए कितना शोर है और हम भी उससे दुखी हैं और चिंतित हैं और उस पर कार्रवाई होनी चाहिए।
यही चीज़।
लेकिन उसी समय में इन तीन जो आपने बीएचयू का जिक्र किया, आईटी वाले, उन्हें
बिल्कुल
बिल्कुल।
उन, उनमें से दो को जमानत मिलती है।
जमानत मिल गई, नो आउटरेज एट ऑल।
तो आप मतलब कितने सीरियस हैं इसको लेकर? कुछ भी सीरियस नहीं है, ये सब दिखावा कर रहे हैं। आप एक सेलेक्टिव केस में शोर मचाते हैं, दुखी होते हैं, एक में नहीं होते। जबकि अगर आप सही हैं तो आपको सारी इन चीजों पर दुखी और चिंतित होना चाहिए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुकुल और अदिति। India की बात में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत, नमस्कार।